अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू सो मुझ आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ वेस्ट मटीरियल से हम ब्यूटिफूल फोटो फ्रेम कैसे बना सकते हैं एक गिफ्ट बॉक्स के अंदर मुझे थर्मकॉल का फ्रेम मिला था जिसे मैंने समाल के रख लिया था मुझे लगाता है फ्यूचर में ये किसी काम आ जाएगा अब देखें मैं इसका यूज कैसे फ्रेम बनाने के लिए करती हूँ सबसे पहले इस पूरे फ्रेम के उपर मैं ब्लैक स्प्रे से इसे कवर करना शुरू करूंगी जैसा कि आपको पता है स्प्रे लगाते ही धर्मकॉल के ओपर धर्मकॉल जो है वो बर्न होना शुरू हो जाता है लेकिन उसका भी एक बहुत ही अच्छा एफेक्ट होता है तो ब्लैक कलर करने के बाद अब हम गोल्डन स्प्रे यूज़ करेंगे साइट्स में मेरे पास एक जैसे दो फ्रेम थे जिसमें से मैंने एक को थोड़ा पतला कट कर लिया है और उस पर भी मैं सेम टेकनिक फॉलो करने वाली हूँ पहले मैं ब्लैक स्प्रे करूंगी उसके बाद गोल्डन स्प्रे यूज़ करने के बाद दोनों फ्रेम्स कुछ ऐसे दिखाए देंगे साइट्स में गोल्डन एंड सेंटर में ब्लैक कलर मेरे पास कुछ वेस्ट माटिरियल पढ़ा था जिससे मैं आप इस फ्रेम को डेकॉरेट करना शुरू करने वाली हूँ अगर आपके पास कोई भी वेस्ट माटिरियल है कोई लेस है कोई सीक्वेंस है तो इससे आप डेकॉरेट कर सकते हैं हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है झाल झाल पहले मैंने एक फोटो फ्रेम बनाया था जो कि तूट गया था तो अब मैं उस फोटो फ्रेम को इस फोटो फ्रेम में यूज़ करने वाली हूँ जैसा कि आप देख रहे हैं मैं इस फ्रेम के बैक साइट पर ग्लूगन का यूज़ करके उसे ग्लिटर शीट पर पेस्ट कर देती हूँ और साइट से जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे कट कर दूँगी पहले मैंने सिल्वर ग्लिटर शीट यूज़ की थी बट मुझे इसका रेजल्ट बहुत अच्छा नहीं लगा तो मैंने इसको रिमूफ करके यलो कलर की ग्लिटर शीट यूज़ की है जो आपको आगे के फ्रेम में दिखाई देगी अब इस फोटो को बड़े फ्रेम के बैक साइड पर ग्लुगन की हेल्प से पेस्ट करना है दूसरे फ्रेम के बैक साइड पर भी आप अपनी चॉइस से कोई भी फोटो लगा सकते हैं बट मेरे पास अभी कोई और फोटो नहीं थी मेरे पास एक वाटर कलर पेंटिंग रखी वे थी तो मैंने सोचा उसी को यूज कर लेते हैं दोनों फ्रेम्स पर फोटो लगाने के बाद अब हम इन दोनों फ्रेम्स को एक साथ पेस्ट कर देते हैं पेस्टिंग के समय ध्यान रखना है हमारे जो फ्रेम्स हैं वो थर्मा कोल के बने हैं जैसे गरम ग्लूगन लगेगी वो हिससा जल जाएगा इसलिए थोड़ी दिर प्रेस करके रखें उसे मैंने कुछ फ्लार्स बनाए हैं उससे अब मैं इस फ्रेम को डेकोरेट करने वाली हूँ और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी मैंने ये फ्लार्स कैसे बनाए थे आपके पास जो भी फ्लार्स हैं डेकोरेशन का जो भी समान है आप उससे अपने फ्रेम को डेकोरेट कर सकते हैं य्दिना सराओार मैं इस्पार अोड़ हैं अइस कैसा आपके बता हैं जय सकते हैं य्दार ऋमाट प्रोड़ ज समय हो गुट। कर दो कर दो कर दो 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 कर दो कर दो को अपना है मेरे पास कुछ वेस्ट पोल्स भी पढ़ेते जिने मैं डेकुरेट करने वाली हूँ फ्लार्स के सेंटर में कर दो झाल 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 क्षाप नहीं है अ नहीं है पन्हाड़ कर दो